तो जैसा कि मैंने आपसे कहा कि ग्रोथ के ऊपर मैं बात करता हूँ, तो अभी जैसे अगर मैं रिसेंट मैंने जो अभी एक कंपनी को रिसर्च किया वो है BLS International Service। अगर आसान भाषा में आपसे कहूँ तो वो कंपनी जो वीज़ा, पासपोर्ट, सिटीजनशिप में लोगों की हेल्प करती है। दुनिया की टॉप थ्री कंपनीज में से ये एक है। सिक्सटीन ईयर से भी ज़्यादा का इनका एक्सपीरियंस है। फोर्टी सिक्स से भी ज़्यादा गवर्नमेंट्स जो हैं इनके वो कस्टमर्स हैं। बारह हज़ार से भी ज़्यादा इनके all over the world centres हैं। मार्केट कैप कंपनी का अगर आप देखें तो तकरीबन तीन हज़ार पाँच सौ फिफ्टी थ्री करोड़ का है। कंपनी का स्टॉक पी रेशियो जो है वो फिफ्टी थर्टी वन पे है। किसी भी स्टॉक्स को वैल्यूएशन ओवर वैल्यूड से पी से ही नहीं मानते हैं। कई बार स्टॉक्स बहुत अच्छे होते हैं, लोग उसमें इन्वेस्ट करते हैं, है ना। उसके बाद देखें आर ओ ई रेशियो जो है वो ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स परसेंट है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कंपनी की जो अगर ग्रोथ देखें तो अभी 2021 में 274 का हाई टच किया, फिर उसके बाद सीधा कंपनी ने लाइक अपना जो हाई तोड़ा वो करेक्ट मार्च में आके 2022 में तोड़ा, फिर एक बार हाई बनाया उसने 268 का। अगर सपोर्ट लेवल देखें तो तकरीबन तकरीबन इसका एक सपोर्ट बनता है यहाँ पे 300 से ऊपर में। तो इस कंपनी की ग्रोथ मुझे बहुत अच्छी दिखती है। थोड़ा और अगर मैं अपने हैंड से समझना चाहूँ तो जो बेसिकली investors होते हैं, प्रमोटर्स की होल्डिंग होती है, तो आप देखें कि प्रमोटर की होल्डिंग इस कंपनी में 74% है, जो कि अभी तक उन्होंने स्टेक्स डाइल्यूट नहीं करे हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि प्रमोटर्स के पास पावर ज़्यादा है, वो अपनी कंपनी को अपने अकॉर्डिंग ले जाना चाहते हैं। तो ये भी एक मेरे लिए बहुत बड़ा फैक्टर था इस कंपनी को अच्छे से देखने का। उसके बाद एफ आई एस कम है, डी आई एस बहुत ना के बराबर और सीधा सीधा पब्लिक होल्डिंग है 24%। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। कंपनी की जो ग्रोथ लाइक लाइक ईयरली बेसिस पे क्वार्टरली रही है वो बहुत ही अभी बढ़िया रही है। सो मैं अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मेरे इन्वेस्टमेंट, तो ये BLS International को मैं देखता हूँ। आप भी अगर इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं, मैं तो हमेशा इन्वेस्टमेंट की सलाह देता हूँ कि लॉन्ग टर्म को देखिए हर चीज़ों में, और वही पैसा, सारे पैसे मत लगा दीजिए किसी कहने पर, और डेफिनेटली मेरे कहने पे मत लगाइए। आप अपने इन्वेस्टर से या आपके जो लाइक जिनसे भी आप अपने पैसों का इन्वेस्ट करने की गाइडेंस लेते हैं उनसे आप लाइक सजेशन लेते हैं। ये मेरा ओपिनियन था कि मैं कैसे अपना रिसर्च करता हूँ और आगे बढ़ता हूँ।